So hello friends, very very welcome to my YouTube channel. तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पाई सप्लाई को लेकर के, ठीक है। तो यहाँ पर एक प्रॉपर डिटेल्स जो है, प्रॉपर डिटेल्स के साथ साथ यहाँ पर पूरी जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है, ठीक है, तो वो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। उसके कुछ स्क्रीनशॉट जहाँ पर कुछ शॉर्ट तरीके से एक्सप्लेन किया गया है कि Pi Network की सप्लाई किस तरीके से वर्क करेगी, ठीक है। तो ये सभी कुछ मैं यहाँ पर आपको फ्रेंड्स समझाने की कोशिश करूँगा, इसलिए फ्रेंड्स वीडियो को देखना, हो सकता है वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए, लेकिन आप कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट जो है फ्रेंड्स वो पाई सर्कुलेशन के रिगार्डिंग और पाई की सप्लाई के रिगार्डिंग जो है फ्रेंड्स आपको यहाँ पर वो अच्छे से समझ आ जाएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं, बट उससे पहले आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो तुरंत चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आप लोगों को डेली अपडेट्स जो है आपको यहाँ रिसीव होती रहें और आप हंड्रेड परसेंट अपना जो प्रॉफिट है फ्रेंड्स यहाँ से बुक करते रहें। और इसी तरीके से फ्रेंड्स Pi Network की और अदर क्रिप्टो करेंसी की भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर डेली बेसिस पर रिसीव होती रहे, ठीक है। तो अब फ्रेंड्स यहाँ पर बात करते हैं, ये जो स्क्रीनशॉट अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ये लगभग चार से पाँच स्क्रीनशॉट है जो कि मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करने की आपको कोशिश करूँगा, ठीक है। और ये प्रॉ-, प्रॉपर जो है ऑफिशियली जो चैनल है इनका ऑफिशियल मीडिया चैनल, वहाँ से ये सारे स्क्रीनशॉट लिए गए जो कि आगे शेयर भी हो रहे हैं और कहीं ना कहीं आप लोगों को भी ये पढ़ने को मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन मैं फ़िलहाल आप लोगों के साथ ये डिस्कस करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा है फ्रेंड्स कि पाई सप्लाई, तो जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी को मालूम है, the hundred billion supply is not going to get into circulation all at once right now, but will come into circulation year by year as the community mines by contributing to the ecosystem based on annual supply limits, ठीक है। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी को मालूम है कि हंड्रेड बिलियन सप्लाई यहाँ पर बताई जा रही है कॉइन की, ठीक है। और काफ़ी लोगों का ये सवाल है कि जब इतने कॉइन्स हैं और मार्केट में इतनी सप्लाई होगी तो फिर इसका जो प्राइस होगा वो यहाँ पर अच्छा खासा आपको देखने को नहीं मिलेगा, काफ़ी कम प्राइस में आपको लिस्टिंग जो है फ्रेंड्स देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स इसके साथ साथ मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि ये सभी चीज़ें सिर्फ आपको ही नहीं बल्कि आप खुद सोचिए कि जो इतना बड़ा प्रोफेसर या जितने इतना बड़ा एक रिवॉल्यूशनरी प्रोजेक्ट जो बनाया है जिस प्रोफेसर ने, उसको भी ये बात अच्छे से मालूम है, तो वो उसकी प्लानिंग कुछ ना कुछ हटके होगी। जब एक प्रोजेक्ट हट करके लेकर के आ सकता है वो इंसान, जब एक आ, अलग तरीके का रिवॉल्यूशन मार्केट में लेकर के आ सकता है, तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं वो सप्लाई के अंदर भी कुछ अलग तरीके से वर्क करेगा, कुछ एक अलग तरीके की स्ट्रेटजी यहाँ पे यूज़ करी जाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से फ्रेंड्स पाई का जो प्राइस होगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को, इन फैक्ट्स को आप समझने की कोशिश करें। अभी फ़िलहाल जो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो एक्सप्लेनेशन दिया गया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ बोला गया है कि the hundred billion supply is not going to get into circulation all at once right now, यानी कि जो 100 बिलियन की सप्लाई है वो यहाँ पर सभी की सभी पूरी सर्कुलेशन के अंदर सिर्फ एक बार में नहीं शुरू की जाएगी, but it will come into circulation year by year, यानी कि वो सर्कुलेशन में आएगी लेकिन साल भर साल, यानी कि कभी एक साल में इतनी सर्कुलेशन सप्लाई होगी, फिर उसके अगले साल कुछ सर्कुलेशन सप्लाई बढ़ा दी जाएगी, फिर उसके अगले साल कुछ और बढ़ाई दी जाएगी, कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पर इन्होंने स्ट्रेटेजी यूज़ की गई है, ठीक है। इसके बाद यहाँ लिखा है year by year as the community mines by contributing to the ecosystem based on annual supply limits, ठीक है, यानी कि circulation all at once right now but will come into circulation year by year as the community mines by contributing, ठीक है, यानी कि जो कंट्रीब्यूशन से यहाँ पर जो कम्युनिटी होगी जो माइन करेगी, ठीक है, सो वो ecosystem based on annual supply limits, ठीक है, उसके हिसाब से वो एनुअल सप्लाई के अंदर यहाँ पर लिमिट जो बढ़ाई बढ़ा दी जाएगी, ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे इन्होंने बताया। उसके बाद the formula for determining the yearly limits, यहाँ पर जो फॉर्मूला बताया गया है कि यहाँ पर जो ईयरली लिमिट के हिसाब से यूज़ किया जाएगा या विल बी अनाउंस लेटर, ठीक है, जो भी फॉर्मूला होगा वो आगे चल करके अनाउंस किया जाएगा कि कितना जो है यहाँ पर सप्लाई हर साल जो है यहाँ पर बढ़ाया जाएगा या सर्कुलेशन में लेकर के आया जाएगा, ठीक है। उसके बाद as more data about main net is available around the open network, ठीक है, जैसे जैसे जो मेन नेट का डेटा होगा और जैसे भी वो अवेलेबल होता है जो कि आसपास होगा ओपन नेटवर्क के, और आप सभी को पता है कि ओपन नेटवर्क क्या है क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है, जिसको नहीं पता वो फिर से वो वीडियो वॉच कर सकता है जिसमें एनक्लोज्ड ओपन नेटवर्क के बारे में मैंने फ्रेंड्स जो है डिस्कशन किया है, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये सभी चीज़ें इस इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर सारा काम किया जाएगा, ठीक है। सर्कुलेशन इस तरीके से धीरे धीरे करके मार्केट के अंदर जो है वो फ्रेंड्स बढ़ाई जाएगी। इसके बाद यहाँ पे कुछ और चीज़ें हैं, जैसे कि जो यहाँ पे और चीज़ें पॉइंट यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं इन्होंने। So core team allocations get unlocked at the same pace as the community progressively mines more and more Pi, ठीक है। सो, यहाँ पर जो फ्रेंड्स कोर टीम भी जो यहाँ पर अपने कॉइन्स अपने पास में रखेगी, ठीक है, उसको भी यहाँ पर अनलॉक किया गया at the same pace as the community progressive mines, यानी कि ठीक उसी वक्त, यानी एक तरफ जहाँ पर माइनिंग चल रही होगी दूसरी तरफ वहीं पर उन कॉइन्स को अनलॉक भी किया जाएगा, ठीक है। And may be subject to additional lock lockup through a self imposed mandate, ठीक है, यानी कि यहाँ पर कुछ uh, एडिशनल लॉकअप भी साथ में किए जाएंगे, ठीक है। यानी कि तीन चीज़ें होंगी, एक तो आपका यहाँ पर कुछ अनलॉक करते हुए आगे बढ़ा जाएगा, साथ साथ आपके जो है माइनिंग भी करी जाएगी, ठीक है, और ज़्यादा कॉइन्स जो है वो माइन किए जाएंगे, और उसके साथ साथ यहाँ पर अदर जो कॉइन्स होंगे उनको भी यहाँ पर एडिशनल लॉकअप के अंदर सेल्फ इम्पोज्ड मैंडेट के थ्रू यहाँ पर फ्रेंड्स यहाँ पर जो है इसको वर्क आगे जो है इसके अंदर प्रोग्रेस किया जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स जो थर्ड पॉइंट है तो ये भी हम पढ़ लेते हैं। यहाँ पर लिखा है कि this means that if the community has a portion of its allocation in circulation, it means यहाँ पर कम्युनिटी के पास में कुछ वो हिस्सा रहेगा जो कि यहाँ पर सर्कुलेशन के लिए uh, रखा जाएगा। For example if there is thirty billion Pi currently in circulation, circulating supply twenty percent of thirty billion can get unlocked. यानी कि अगर मान लीजिए आपके पास में, यानी कोर टीम के पास में अगर 30 बिलियन जो है सर्कुलेशन सप्लाई के लिए यहाँ पर रखे जाते हैं, सर्कुलेशन के लिए रखे जाते हैं, तो उसमें से 30 परसेंट ऑफ 30 बिलियन यानी कि गेट अनलॉक्ड, यानी कि 20 परसेंट जो वो अनलॉक होगा at most of core team. CT यानी कि core team will not have these tokens available for use, यानी कि कोर टीम के पास में ये जो टोकन्स होंगे वो यूज़ करने के लिए यहाँ पर नहीं उनके पास में उपलब्ध होंगे with in the enclose network, यानी कि जब तक कि ये एनक्लोज नेटवर्क वाला पीरियड चलेगा, यानी कि वो पीरियड जहाँ पर पाई कॉइन की वैल्यू जो है वो ट्रांजैक्शन और परचेजिंग वगैरह के थ्रू यहाँ पर बनाने की कोशिश करी जाएगी, या केवाईसी वगैरह जो भी होगी उस आई मीन उस पूरी प्रोग्रेस के दौरान ये सभी जो वर्क होंगे उसके अनुसार यहाँ पर उस टाइम पर ये जो टोकन्स होंगे सीटी टीम के पास में ये यूजेबल नहीं होंगे, ठीक है, यानी कि वो यूज़ उसको नहीं करेंगे या एक तरीके से उनको मना किया जाएगा उनको यूज़ करने के लिए, या उनके पास में एक्सेस भी नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ वो उनके पास में पड़े होंगे, ठीक है। एंड इसके बाद यहाँ लिखा है कि it will subject to internal mandate for further lockups after the open network, यानी कि यहाँ पर जो है जो लॉक अभी लॉक किए जाएंगे वो आगे चलकर, यानी जो यूजेबल नहीं होंगे वो ओपन नेटवर्क होने के बाद में और भी जो है यहाँ पर फ्रेंड्स वो लॉकअप के अंदर रखे जाएंगे। यानी कि कहीं ना कहीं अगर हम शॉर्ट भाषा में फ्रेंड्स समझें, सिंपल भाषा में, तो जितने भी कॉइन्स होंगे वो धीरे धीरे करके ओपन किए जाएंगे, ठीक है, कुछ लॉक होंगे कुछ अनलॉक होंगे, और हर साल जो है जो है उनकी सर्कुलेशन सप्लाई जो है फ्रेंड्स बढ़ाई जाएगी। और इसी बीच फ्रेंड्स अगर हम दूसरे तरीके से समझें तो इसी बीच यहाँ पर आ, दूसरी साइड से उसके अंदर ट्रांजैक्शन करी जाएंगी जिससे कि उसकी वैल्यू बढ़े, यानी कि कुछ हमने होल्ड पर रखा है और कुछ हमारे पास में जो है सर्कुलेशन के अंदर है, जिसकी वजह से उसकी डिमांड जो है फ्रेंड्स वो बढ़ेगी। और जैसे जैसे डिमांड बढ़ती जाएगी उसके बाद में फिर वो धीरे धीरे करके हर साल जो है फ्रेंड्स यहाँ पर जो है उन कॉइन्स को सर्कुलेशन के अंदर लेकर के आया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट है, तो यहाँ पर लिखा है the eighty percent of community distribution was never meant to only reward individuals, यानी कि जो 80% हमारे पास में जो कॉइन्स रहेंगे, ठीक है, वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इसलिए नहीं कि यहाँ पर जो है सिर्फ रिवॉर्ड दिया जाएगा कुछ इंडिविजुअल्स को, इसके साथ साथ in the community as mining rewards because a community as a collective needs to use some Pi for purposes that benefits of the community, यानी कि कुछ जो हिस्सा होगा 80% ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ सिर्फ रिवॉर्ड के लिए रखा जाएगा, इसके साथ साथ जो कम आ, पूरे इकोसिस्टम यानी पाई का जो पूरा इकोसिस्टम है, ठीक है, और पूरी जो बिजनेस स्ट्रेटेजी है या पूरा जो भी बिजनेस यहाँ पे इन्होंने बनाया हुआ है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे उन 80% में से ही फ्रेंड्स वो कम्युनिटी को और ज़्यादा ग्रो करने के लिए, ठीक है, और उसी पर्पज़ से फ्रेंड्स यहाँ पर ताकि जो भी पाई का पूरा इकोलॉजिक सिस्टम है, ठीक, पूरा इकोसिस्टम है, उसको कहीं ना कहीं ग्रोथ देने के लिए, कुछ स्ट्रेंथ बनाने के लिए और उसकी एक वैल्यूएबल प्रोजेक्ट बनाने के लिए यहाँ पर उसका यूज़ किया जाएगा, जो कि 80% यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन में होंगे वो उन कॉइन्स को, ठीक है। As a whole such as running conventions, जैसे कि यहाँ पर देखिए दिया गया है कि जैसे कि running conventions, community events and grants, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने बताई गई हैं कि 80% का क्या किया जाएगा। तो ये सभी चीज़ें हैं फ्रेंड्स यहाँ पर आई थिंक। और इसके बाद यहाँ पर देखिए यहाँ लिखा है perhaps one thing that makes the industry comparison difficult is the fact that the network is giving away 65% of the tokens to ordinary people for free, specifically for their contributions to the network through mining. यानी कि यहाँ पर फ्रेंड्स ये भी बोला गया है कि जो कॉइन्स होंगे उसमें से यहाँ पर जो 65% जो टोकन्स होंगे to ordinary people for free, यानी कि ऑर्डिनरी पीपल, नॉर्मल पीपल, ठीक है, यानी कि आप और हम या जिन्होंने भी एक अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया है पूरे Pi Network प्रोजेक्ट के अंदर उस माइनिंग पीरियड के अंदर, यानी कि जब शुरू से माइनिंग हुई है या उसके एक साल बाद जब भी लोग उसके अंदर आए हैं Pi Network के अंदर, उसके बाद जो उन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है पूरे Pi Network प्रोजेक्ट के अंदर, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर आप लोगों को सपोर्ट करता रहता हूँ और सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ, कुछ मेरी तरह कुछ और भी लोग हैं जो अलग अलग तरीके से फ्रेंड्स Pi Network प्रोजेक्ट के अंदर सपोर्ट कर रहे हैं, तो उनको भी यहाँ पर एज अ रिवॉर्ड फ्रेंड्स जो है ये स्पेशल फ्री कॉइन्स जो फ्रेंड्स यहाँ पर वो डिस्ट्रीब्यूट करे जाएंगे, ठीक है। कब किए जाएंगे इसके बारे में अभी कुछ क्लियर नहीं है, बट ऐसा इन्होंने यहाँ पर एक तरीके से ये पूरा जो प्री प्लान कर रखी है, तो आने वाले टाइम में ये सभी चीज़ें और इसका बेनिफिट फ्रेंड्स जो अदर कंट्रीब्यूशन जो भी अपना दे रहे हैं, ठीक है, जो भी पायनियर्स हैं जो जिस तरीके से कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, तो उन लोगों को यहाँ पर देखने को और इस तरीके से फ्रेंड्स उनको बेनिफिट यहाँ पर मिलेगा। उसके बाद white token distribution is one of core teams premier globe goals because they aim to create a world wide accessible online ecosystem and platform for transaction using the Pi cryptocurrency. यानी कि सबसे ज़्यादा जो एक खुला हुआ फ्रेंड्स यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो ज़्यादातर कोर टीम के मेंबर्स के लिए होगा, ठीक है, प्रीमियम गोल्स, बिकॉज उनका जो एम है पूरा जो उन्होंने एफर्ट्स डाला है वो अच्छे तरीके से यहाँ पर पूरा इकोसिस्टम को बेहतर, पूरी दुनिया के अंदर बेहतर बनाने के लिए यहाँ पर उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट करा है। तो उसके अकॉर्डिंग कुछ जो टोकन्स होंगे उनका खुले तरीके से जो डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा या खुली तरीके से as a reward free coins जो दिए जाएंगे वो स्पेशली कोर टीम्स को भी यहाँ पर दिए जाएंगे और कोर टीम्स को यहाँ पर हमसे सबसे ज़्यादा जो है फ्रेंड्स यहाँ पर बेनिफिट उनको दिया जाएगा पाई कॉइन डिस्ट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें फ्रेंड्स जो यहाँ पर अभी आ, स्क्रीनशॉट के थ्रू मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करने की कोशिश करी है और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के बहुत सारे डाउट्स जो हैं फ्रेंड्स वो यहाँ पर क्लियर हो गए हों। एंड फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट सक, कमेंट कर सकते हो। इसके साथ साथ फ्रेंड्स ये तो हुआ कि मैंने यहाँ पर आप लोगों के साथ में आ, ये सभी चीज़ें शेयर करी, लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको आ, जो पूरा एक प्रोजेक्ट का आप बोल सकते हो कि पूरा पर्सपेक्टिव या अलग नज़रिए से अगर हम उसको समझने की कोशिश करें तो वो किस तरीके से यहाँ पर वर्क करेगा, उसके रिगार्डिंग एक अलग प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा जो सिर्फ आ, मेरे सोच के अकॉर्डिंग होगी या अदर जो पायोनियर्स हैं या जो भी अदर बिलीवर्स हैं उनके अकॉर्डिंग किस तरीके का उनका ओपिनियन है, किस तरीके से वो सोचते हैं कि Pi Network प्रोजेक्ट वर्क करेगा, वो सभी हम डिस्कस करेंगे और उसी को मैं आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखना। बाकी फ़िलहाल जैसे कि मैंने कहा, अगर फ्रेंड्स आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, हमारे Telegram Channel से भी ज़रूर जुड़ना और साथ ही साथ अगर आप कोई भी टॉपिक के रिगार्डिंग आप मेरे साथ डिस्कस करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट Instagram पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की फ्रेंड्स वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन, नई अपडेट, नई अपॉर्चुनिटी के साथ में। तब तक के लिए good bye, take care and have a nice day.